कौन कलपना कर सकता था कि हम चंद्रयान चंद्रमा की दक्षिन धुरूप पर चले जाएंगे कौन कलपना कर सकता था एलेक्शन कमिस्ट मैंने पूछ लिया है तीन सो सटर हट जाएगी कौन कलपना कर सकता था टिपल स्टलाक समप्ध होगा कौन करपना कर सकता था तो महिला आरक्षन बिधियक पास होगा जगत गुरू राम भद्राचारे जी की ये बास सुन रही है ना पीम मोदी ने बीते नौ सालों में ऐसे कई अतिहासे कदम उठाए हैं जिसकी कोई कलपना तक नहीं कर सकता था आपको बता दें कि पीम नरिंद्र मोदी जी श्रीराम की तपो भूमी धर्म नगरी चित्रिकूट में सद्गुरु सेवा संगतरस्ट की सापना करने वाले स्वर्गे अर्विंद भाई मफत लाल के जन्मशताब्दी कारिक्रम में शामिल हुए पीम मोदी ने उनकी सौवी जन्मशताब्दी पर डाग टिकेट जारी किया साथ ही अर्विं भाई मफत लाल की समाधी स्थल पर श्रद्धा सुमन अर्पित कर जानकी कुण चिकित साले के नई विंग का लोकारपन भी किया पीम मोदी जी ने तुलसी पीठ कांच बंदिर में दर्शन के साथ जगत गुरु रामभद्राचारे महराज का आशिरवाद लेकर जगत गुरु जी के तीन ग्रंतों का विमोचन किया महरी जगत गुरु रामभद्राचारे जी ने मोदी जी और भगवाण स्रीक्रिश्न को अपना परम मित्र बताया मेरे दो मित्र हैं सांसार सांसारिक दिष्ट में लोक में मेरे मित्र हैं नरेंद्र भाई मोदी ये कोई चाटु कारिता ने भारत के शिष्टी प्रजान मंत्री नरेंद्र भाई मोदी और अलोकित मित्र है भगवाण स्रेक्रिश्न मोदी जी का चित्रपूर दौरा अध्यात मौर सनातन संस्रती से परिपूर ने रहा और हमेशा की तरह यहां भी पीएम मोदी ने हर काम की शिरुआ सनातन संस्रती के साथ ही की पूर्व सरकारों में जहां सनातन संस्रती को दुद्कार आ जाता था वही मोदी राज में आज सनातर संसुती का सूर्योदे हो रहा है तब ही आज हर सनातनी के मन में सिर्फ मोदी जी बसे है